नमस्कार, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं NEWS JHARKHAND. चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को।
22 जनवरी को नक्सलियों का jharkhand bandh, कृष्णा हांसदा की गिरफ्तारी से बौखलाए नक्सली, सुरक्षा बल अलर्ट। झारखंड में नक्सलियों ने 22 जनवरी को बंद का ऐलान किया है। jharkhand bandh का आह्वान भाकपा माओवादी के regional committee member Krishna Hansda की गिरफ्तारी के विरोध में बुलाया गया है। भाकपा माओवादी झारखंड रीजनल कमेटी के प्रवक्ता आजाद ने प्रेस विज्ञप्ति जारी कर यह ऐलान किया है। 13 जनवरी को भाकपा माओवादी के regional committee member Krishna Hansda को पुलिस ने गिरिडीह जिला के डुमरी थाना क्षेत्र से गिरफ्तार किया था। कृष्णा हांसदा पर 15 लाख रुपए का इनाम था। पुलिस लंबे समय से इसकी तलाश कर रही थी। गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस ने सर्च अभियान चलाया था। पुलिस ने कृष्णा हांसदा के पास से 2 लाख रुपए नकद बरामद भी किया था। सूत्रों की माने तो यह पैसा लेवी से प्राप्त हुए थे और कृष्णा को इस पैसे को आगे भेजना था। नक्सली कृष्णा हांसदा झारखंड बिहार के सीमावर्ती इलाके में काफी सक्रिय था। भाकपा माओवादी ने कृष्णा हांसदा और रेणुका मुर्मू की गिरफ्तारी के विरोध में 22 जनवरी को 24 घंटे का jharkhand bandh का ऐलान किया है। बंद के दौरान जरूरी सेवा जिसमें एम्बुलेंस, दूध, पानी, न्यूज़पेपर, मेडिकल और अस्पताल की सेवाओं को मुक्त रखा गया है। इस बंद के ऐलान के बाद सुरक्षा बल अलर्ट हैं। इस गिरफ्तारी से नक्सलियों की कमर टूट गई है। झारखंड में 1000 करोड़ के खनन घोटाला केस में एक और आईएएस पर कसा ईडी का शिकंजा। झारखंड के साहिबगंज में हुए 1000 करोड़ रुपए के खनन घोटाला मामले से जुड़ी बड़ी खबर सामने आई है। अवैध खनन और मनी लॉन्ड्रिंग केस की जांच कर रही ईडी ने साहिबगंज के उपायुक्त रामनिवास यादव को समन किया है। डीसी रामनिवास यादव को 23 जनवरी को पूछताछ के लिए ईडी दफ्तर बुलाया गया है। बता दें कि ईडी ने साहिबगंज अवैध खनन मामले में मुख्य आरोपियों पंकज मिश्रा और उसके सहयोगी बच्चू यादव के खिलाफ ईसीआईआर दर्ज किया है। इस केस में अब कई वरीय अधिकारियों की मुश्किलें बढ़ने वाली है। खुशखबरी, बिरसा मुंडा एयरपोर्ट से मिलेगी एयर एम्बुलेंस व चार्टर्ड विमान की सुविधा, जाने कब से होगी शुरुआत। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट से लोगों को एयर एम्बुलेंस, हेलीकॉप्टर व चार्टर्ड विमान की सुविधा मिलेगी। यह सेवा झंकार एविएशन द्वारा 20 जनवरी से शुरू किया जाएगा। इसके लिए एयरपोर्ट के टर्मिनल बिल्डिंग में कार्यालय भी खोला गया है। इस बाबत झंकार एविएशन के अधिकारी ने बताया कि यह सेवा पहली बार लोगों को बिरसा मुंडा एयरपोर्ट से मिलेगी। पहले जरूरतमंद लोग एयर एम्बुलेंस ऑनलाइन आरक्षित करते थे, इसमें काफी समय लगता था, पैसे भी अधिक भुगतान करना पड़ता था, साथ ही ठगी की भी संभावना बनी रहती थी। झंकार एविएशन द्वारा देश के किसी भी बड़े अस्पताल के लिए एयर एम्बुलेंस की बुकिंग की जाएगी। वहीं शादी विवाह व आवश्यक कार्य के लिए चार्टर्ड विमान की सुविधा मिलेगी। हेलीकॉप्टर से गंतव्य तक पहुंचने से लेकर शादी विवाह व अन्य आयोजन में पुष्प वर्षा की भी सुविधा दी जाएगी। इसके लिए कंपनी द्वारा टोल फ्री नंबर जारी किया गया है। पलामू में पुलिस ने पकड़ा हथियारों का जखीरा। पलामू पुलिस ने जिले के नावा जयपुर थाना क्षेत्र में स्थानीय स्तर पर निर्मित एवं अर्धनिर्मित हथियारों का जखीरा पकड़ा है। सूचना के अनुसार इसमें कई तरह के देसी बंदूक शामिल हैं। हथियार निर्माण व सप्लाई का तार अंतर्राज्यीय होने का संकेत मिला है। पुलिस अभी छानबीन कर रही है।
Khatiyani Johar Yatra के तहत सीएम हेमंत सोरेन 23 जनवरी को पहुंचेंगे सिमडेगा, तैयारियों में जुटा जिला प्रशासन। Khatiyani Johar Yatra के तहत सीएम हेमंत सोरेन 23 जनवरी को सिमडेगा पहुंचेंगे। सीएम के आगमन को लेकर जिला प्रशासन और जेएमएम के कार्यकर्ता तैयारियों में जुट गए हैं। बुधवार को उपायुक्त आर रोटिना और पुलिस अधीक्षक सौरभ कुमार ने कार्यक्रम सभा स्थल, हेलीपैड स्थल के साथ साथ अल्बर्ट एक्का स्टेडियम, इंडोर स्टेडियम और पार्वती इंटर कॉलेज परिसर मैदान का निरीक्षण किया। 23 जनवरी को सिमडेगा में मुख्यमंत्री Khatiyani Johar Yatra कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। इसको लेकर जिला प्रशासन और जेएमएम जिला कमेटी की ओर से सीएम का भव्य स्वागत किया जाएगा। इसको लेकर कार्यकर्ता अपने स्तर से तैयारी कर रहे हैं। Khatiyani Johar Yatra के दूसरे चरण में सीएम हेमंत सोरेन 23 जनवरी को सिमडेगा पहुंचेंगे। Khatiyani Johar Yatra का मुख्य कार्यक्रम अल्बर्ट एक्का स्टेडियम में होगा। इसको लेकर स्टेडियम में तैयारी युद्ध स्तर पर शुरू कर दी गई है।
खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर।
स्थानीय नीति पर राज्य सरकार कर रही राजनीति, केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा। केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा बुधवार को गुमला जाने के दौरान लोहरदगा में कुछ समय के लिए रुके। इस दौरान भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने उनका भव्य स्वागत किया। केंद्रीय मंत्री ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि राज्य की कानून व्यवस्था ध्वस्त हो चुकी है, जिसे सरकार को दुरुस्त करना चाहिए। उन्होंने कहा कि स्थानीय नीति पर राज्य सरकार सिर्फ और सिर्फ राजनीति कर रही है। गुमला जाने के दौरान केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा का लोहरदगा में भव्य रूप से स्वागत किया गया। केंद्रीय मंत्री ने लोहरदगा की बरवाटोली स्थित दुर्गा मंदिर में पूजा अर्चना की। भाजपा कार्यकर्ताओं ने उनका पारंपरिक तरीके से स्वागत किया। अर्जुन मुंडा ने भाजपा कार्यकर्ताओं के साथ बात करते हुए उन्हें संगठन को मजबूत करने का निर्देश दिया। 21 जनवरी तक आसमान में छाए रहेंगे बादल, फिर करवट ले रहा है मौसम। रांची सहित राज्य के कई हिस्सों में बढ़ेगी ठंड, गिरेगा पारा। झारखंड में अभी ठंड और बढ़ेगी, मौसम एक बार फिर करवट ले रहा है। राज्य में पश्चिमी विक्षोभ का असर दिखने लगा है। राज्य के कई बड़े शहरों में बादल छाए रहे, कुहासा भी बढ़ता दिखा। आज से ही एक और पश्चिमी विक्षोभ बन रहा है, इसका असर झारखंड पर भी पड़ेगा। इससे झारखंड के कई इलाकों में आने वाले दिनों में भी बादल छाए रहने का अनुमान लगाया गया है। राजधानी रांची समेत आसपास के इलाकों में ठंड भी बढ़ी है। रांची का न्यूनतम तापमान 10 डिग्री से नीचे चला गया है। सुबह से दोपहर तक चारों तरफ कोहरा छाया रहा, जिससे ठंड में थोड़ा इजाफा हुआ है। मौसम विभाग के अनुसार न्यूनतम तापमान में थोड़ी और गिरावट आ सकती है। मौसम विभाग के अनुसार 19 और 20 जनवरी को रांची में सुबह में कोहरा होगा, पश्चिमी विक्षोभ का असर नजर आएगा। आकाश में एक बार फिर बादल छाए रहेंगे। 21 जनवरी तक इसी तरह का मौसम बना रह सकता है। रांची समेत राज्य के कई हिस्सों में आंशिक बादल छाए रहेंगे। इससे दिन के अधिकतम तापमान में कमी आएगी, लेकिन रात में तापमान 2 से 3 डिग्री बढ़ सकता है।
हाईकोर्ट का नया भवन 28 फरवरी तक बन जाएगा। झारखंड का नया हाईकोर्ट भवन 28 फरवरी तक बनकर तैयार हो जाएगा। भवन निर्माण सचिव सुनील कुमार ने पूरी टीम के साथ स्थल निरीक्षण कर निर्माण की डेडलाइन तय कर दी है। उन्होंने निरीक्षण के दौरान रोड नेटवर्क, कोर्ट परिसर, मुख्य न्यायाधीश का कोर्ट कक्ष, लैंडस्केपिंग आदि कार्यों को देखा। हाईकोर्ट भवन का निर्माण 14 लाख वर्ग फुट में किया जा रहा है। यह एक ग्रीन बिल्डिंग है। इसमें 540 एडवोकेट चैम्बर के अलावा अदालत और न्यायाधीशों के लिए कक्ष बनाए गए हैं। एचईसी कैंपस में बन रहे झारखंड का नया हाईकोर्ट भवन एक सौ पैंसठ एकड़ एरिया में फैला हुआ है। भवन 8 एकड़ में बना है। आवासीय परिसर का निर्माण बाद में किया जाएगा। 75% उपस्थिति सुनिश्चित करने का निर्देश। राज्य के सरकारी विद्यालयों में नामांकन के विरुद्ध 75% बच्चों की उपस्थिति सुनिश्चित करने के लिए कहा गया है। शिक्षा सचिव के निर्देश के बाद जिला स्तर पर इसे लेकर पत्र जारी किया गया है। विद्यालयों में बच्चों की उपस्थिति बढ़ाने का निर्देश दिया गया है। गिरिडीह में नाले में मिला युवक का शव। गिरिडीह के महुआरा पंचायत के काशीटांड नाले में संदेहास्पद स्थिति में एक युवक का शव मिला है। पुलिस ने शव को अपने कब्जे में लिया है। यह बेंगाबाद थाना इलाके की घटना है। कौशल्या निर्माण प्राइवेट लिमिटेड की नब्बे दशमलव तीस लाख की संपत्ति जब्त। प्रवर्तन निदेशालय ईडी ने मंगलवार को कौशल्या निर्माण प्राइवेट लिमिटेड और कौशल्या टाउनशिप की सात अचल संपत्तियों को जब्त किया। ईडी के द्वारा जब्त इन संपत्तियों की कीमत नब्बे लाख अड़तीस हजार नौ सौ बारह रुपये आंकी गई है। ईडी के अधिकारियों ने बताया है कि सीबीआई में दर्ज केस के आधार पर ईडी ने मेसर्स कौशल्या निर्माण प्राइवेट लिमिटेड के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग का केस दर्ज किया था। ईडी के अधिकारियों के मुताबिक कंपनी ने झारखंड में सड़क निर्माण का ठेका लिया था। इस दौरान अलकतरा की खरीद का फर्जी इनवॉइस बनाकर पथ निर्माण विभाग को भेजा गया था। इस वजह से सरकार को एक करोड़ आठ लाख पंचानवे हजार पाँच सौ तिरासी रुपए का नुकसान हुआ था। सीबीआई ने इस मामले में चार्जशीट दायर की थी, जिसके बाद मनी लॉन्ड्रिंग का मामला दर्ज किया गया था। सरना धर्म कोड की मांग को लेकर 27 को महाधरना। राष्ट्रीय आदिवासी समाज सरना धर्म रक्षा अभियान की बैठक मंगलवार को हुई। अध्यक्षता धर्मगुरु बंधन तिग्गा ने की। बैठक में अनुषंगी संगठन राजीव पहाड़ा, सरना प्रार्थना सभा, सरना धर्म सोतो समिति, राष्ट्रीय आदिवासी छात्र संघ, केंद्रीय सरना संघर्ष समिति, केंद्रीय सरना समिति, झारखंड आदिवासी संयुक्त मोर्चा, सरना संगोम समिति के सदस्य शामिल हुए। निर्णय हुआ है कि 27 जनवरी को सामाजिक संगठनों के द्वारा राजभवन समीप महाधरना होगी। महाधरना के माध्यम से राज्यपाल को सरना धर्म कोड की मांग, अनुबंध पर अवैध नियुक्तियों के स्थायीकरण करने का विरोध, एसटी एससी आरक्षण का अनुपालन नहीं करने, एसटी एससी श्रेणी में आरक्षित वर्ग की बैकलॉग नियुक्तियां, टीएससी आदिवासियों की जमीन पर अवैध कब्जा, वन कानून पट्टा सहित आदिवासियों के संवैधानिक अधिकारों को लेकर ज्ञापन सौंपा जाएगा। गिरिडीह के गांवा सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में चिकित्सकों व कर्मियों के साथ मारपीट। गिरिडीह के गांवा सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में देर रात चिकित्सकों व कर्मियों के साथ मारपीट हुई। इस दौरान ओपीडी का दरवाजा तोड़ा गया, जिसके बाद इसकी सूचना पुलिस को दी गई। मौके पर पहुंची पुलिस ने एक को हिरासत में लेकर जेल भेजा गया।
सात हजार से अधिक अनुबंध में कार्यरत झारखंड स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारी गए हड़ताल पर, ये कार्य हो सकती है प्रभावित। कोविड 19 से उभर रही स्वास्थ्य व्यवस्था एक बार फिर से बेपटरी होने लगी है। सेवा स्थायीकरण की मांग को लेकर स्वास्थ्य अनुबंध कर्मी मंगलवार से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले गए हैं। झारखंड राज्य अनुबंध पारा चिकित्सा कर्मी संघ सहित अन्य संगठनों के बैनर तले बड़ी संख्या में अनुबंध कर्मी मांगों को लेकर धरने पर बैठ गए हैं। वहीं राज्य के करीब सात हजार से ज्यादा अनुबंध पर कार्यरत नर्सों और पारा मेडिकल कर्मियों के एक साथ हड़ताल पर चले जाने से स्वास्थ्य सेवाएं प्रभावित हो सकती है। हालांकि फिलहाल इन सेवाओं पर हड़ताल का ज्यादा असर नहीं देखा गया। सदर अस्पताल सहित सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों में ट्रेनी नर्सों के भरोसे यथास्थिति बहाल रखने की कोशिश की गई। बाहरी इलाकों में सामान्य टीकाकरण में कुछ कमी जरूर देखने को मिली। हालांकि सिविल सर्जन कार्यालय का दावा है कि जल्द ही स्थिति सामान्य कर ली जाएगी।
तो ये थी आज की झारखंड के टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल NEWS JHARKHAND चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज में।